निवस्कार दोस्तो जेहिंद वंदे मात्राम आपसे भी काश्वागत अब्रेंदन है टीटी फैमिली सिचकों के परिवार जैस्वाल कोचिंग सेंटर पर पावड़ बाई सिच्छा ही प्रकास है दोस्तो आज का गोल्डन वीडिव होने वाला है आज हम आपकेजीन पियाजे जी के पूरी कहानी पूरा निचोड बताने वाले हैं कोई आपको पता जीन पियाजे जी से कोई भी सिच्छकवर्ती टीठी के एक्जाम हो जीन प्याजे जी से अवज से प्रश्ण पूँचे जाते हैं साथ साथ जीन प्याजे जी के पूरे सिधान के जो संगनात्मक सिधान्त है संगनात्मक विकास का सिधान्त है पूरा निचोड बात करेंगे कहां कहां से प्रश्ण पूँचे जाते हैं किस टाइब से मोडेर प्रश्ण पूँचे जाते हैं पूरा निचोड बात करने वाले हैं साथ इस साथ इससे समंदिर टॉप क्लास के जो अभी तक एकजाम में पूँचे गए प्रश्ण है सारे प्रश्न को भी करने वाले हैं तो देर न करिए सुरुवात कीजिए नोट्स भी आप लोग बना सकते हैं और बांकी सभी क्लासे चल लें जिसका आई ब्रण पे यहां पे अलेडी लिंक दे दिया गया है तो आप सभी लोग जानते हैं पहले पेंश से ही हमारे जो पर सनुत्तर शुरुवात हो जाते हैं आप सभी जानते हैं कि जीन प्याजे जी का जन्म कभ हुआ 9 अगस 1918-1996 को जीन प्याजे जी का जन्म हुआ और इसके साथ साथ ये भी प्रशन पूंचा जाता है कि मरत तु इनकी कब हुई जीन प्याजे जी के मृत जोए 16 सितंबर 1980 को हुई साथी साथ परशन पूचा जाता है जीन प्याजे जी के कहा के निवासी है इनका निवास हिस्तल क्या है तो सुर्जर लेंड के निवासी थे साथी साथ संगनात्म बिकास के सिद्धान्द के जनक कौन है तो जीन प्याजे जी हैं आप सभी लोग जानते हैं अब बात करेंगे अंगले points की अंगले महत्पून बिन्यों की जो अकसर पूछे जाते हैं बात करेंगे जीन प्याजे जी की विकास की जो अवस्था हैं इनके बारे में बात करेंगे देखे अवस्था की अगर बात करते हैं पियाजे जी के जो संगनात्म विकास के अवस्थाएं हैं यहां से प्रशनक्सर पूछे जाते हैं और आप सभी लोग जानते हैं कि पहली अवस्था जीन पियाजे जी की समवेदी गामक अवस्था या समवेदी पेशी अवस्था जो जम से लेके दो वस्थक की अवस्था कहलाती है दूसरी अवस्था पूर्शंक्रियात्मा कवस्था जो दो से लेके साथ वस्थक की अवस्था कहलाती है इसी के साथ-साथ इस्तूल मुण शंकरियात्मक वस्था 7 से लेके 12 वस्था कहलाती है साथ-साथ औहपचारिक शंकरियात्मक वस्था 15 वस्था है और आपको पता जीन प्याजे जी के वस्था से एक नंबर प्रतेक टीटिक जाम में 100% पूचा जाता है आईए बात करते हैं अब इन महत्पूर्ण सिध्धांतों के बारे में सिध्धांत के साथ साथ बात करेंगे जीन प्याजे जी ने अपने सिध्धांत में जीन पदों का विसेश बल दिया है संप्रत्य पर विसेस दिया है वह आपके विसेस बल अनकूलन पर बल दिया गया है शाम अधारन या संतुलन पर सन्नच्छन पर शंगनात्मक सन्नचना पर इसकीमा पर इसकीम्स पर या बिकेंदर पर ये साथ ऐसे हैं जीन प्याजे जी ने अपने सिधान पर इन 7 पदों पर संप्रत्य पर विशेश बल दिया है, ये भी आपके important हो जाते हैं, इसी के साथ साथ ही अब हम बात करेंगा आपके, जीन प्याजे जी के संगनात्मक सिधान को किस नाम से जाना जाता है, तो इसको विकासात्मक सिधान प्रशना गया कि स्टेज थियूरी के प्रत्पादक कौन है या अवस्ता सिधान के प्रत्पादक कौन है तो आपका जवाब एक ही होना चाहिए जीन प्याजेट के बात करेंगे और पहला एक इंप्याजेट है जीन प्याजेट जी ने अपने बच्चों पर ही प्रयोग किया था जिया किसी दूसरे बच्चे पर नहीं अपने खुद के बच्चे पर जीन प्याजेट जी ने प्रयोग किया एक महान मनो बेग्यानी के बात करते हैं जीन प्याजेट जी के जीन प्याजे जी के आप सभी लोग जानते पहली अवस्था के बात करते हैं जीन प्याजे जी के पहली अवस्था संवेदी पेशी अवस्था या इंद्री जनित अवस्था कहलाती है सिंसरी मोटर स्टेज कहलाता है इस अवस्था के अगर बात करते हैं साथियो इस अवस्था में परिचितों का मुस्कान के साथ स्वागत होता है यानि बच्चे जो है अगर परचीत है उसके बच्चे के तो मुस्कान के साथ बच्चा उनका स्वागत करता यानि जब कोई भी परचीत उससे बोलता तो बच् से वस्तु को देख कर सुनकर इसपर्स करके गंद के द्वारा तथा स्वाद के मादम से ग्यान ग्रहन करता है साथ इसाथ इंपोर्टेंट पॉइंट्स यह होता है कि वस्तु इस्थायत का गुण भी इसी अवस्था में पाया जाता है आप आईए बात करेंगे अब आपके दूसरी अवस्ता कहलाती है पूर्शंक्रियात्मक अवस्ता फ्री में नोर्स पाना चाहते हैं आज ही टेलीग्राम ग्रूप चैनल जॉइन कर लिजे जैसवाल कोचिंग सेंटर लिंक आपको मिल जाएगी या सर्च भी आप लोग कर सकते हैं तेकि दूसरी स्टेज अवस् अवस्ता में बच्चा नहीं कर पाता है तो क्या नहीं परता है सजी और नजीव में अंतर नहीं कर पाता है अंगला है अहम केंदिता देखे बच्चा ये सोचना सुरू कर देता है पूर्शंक्रियात्मक अवस्ता में बच्चा दोस लेके सातवस्तिक अवस्ता कहलाती है इस अवस्था में बच्चा जो है सोचना शुरू कर देता है, जो है कर रहा है, उसे सब ठीक लगता है, और खुद को सबसे ज़्यादा महत्तो देता है, प्रशना गया कि जीन प्याजी जी की किस अवस्था की बिशेशता की बच्चा खुद को सबसे दिक महत्तो देता है, व पूर्शंक्रियात्मक तीसी अवस्था की पहले हम बात करेंगे पूर्शंक्रियात्मक अवस्था में ही इसमें सजीवता के गुर्ण देखनों को मिलता है प्रशना गया कि सजीवता के गुर्ण जीन प्याजे जी की सवस्था में देखने को मिलता है तो आपका जवाब होना पूर्शंक्रियात्मक अवस्था दोती अवस्था में अनुकरन सीलता की अवस्था कहलाती है मुद्रा भार दूरी उचाई आद्में अंतर बच्चा नहीं कर पाता है बच्चा एहमवादी होता है प्रशना गया कि बच्चा एहमवादी होता है जीन प्याजे जी की सवस्था की विसेश्था है यह जीन प्याजे जी की दोती अवस्था पूर शंक्रियात्मा का वस्था की विसेश्था है दूसरों को कम महतो देता है बच्चा स्वयम को अधिक महतो देता है ठीक है इसके साथ साथ अब बात करेंगे आपका जो अंगली अवस्था है वह कहलाती मूँ शंक्रियात्मक अवस्था या इस्थूल अवस्था कौन सी कहलाती है कंक्रीट ओपरिशनल स्टेज की बात करते हैं इस अवस्था जो तीसी अवस्था कहलाती है आपकी सास लेके गेरा अवस्था की अवस्था कहलाती है इस अवस्था में तार परिपक्त नहीं होता है क्योंकि वह प्रारम में होता है तो अपरिपक्ता की कमी होती है दो वस्तों के बीच तुलना करना अंतर करना समानता वस्मानता गरगुन आ जाता है अब यहां से आ गया कि दो वस्तों के बीच तुलना करना अंतर कर पाना कि यह किस जीन प्याजेजि या उतकर्मिन सील्टा की अवस्ता कहलाती है यहाँ पे बच्चा उलट पलट कर सकता है यहीं समझने लगता है क्योंकि यहीं से हमारा प्रसन की किलियर हो जाता है कि बच्चा जो है तार्किक चिंतन प्रारंब हो जाता है या करने लगता है इसी के साथ ही अब इसकी बात करते हैं कि ये आगमनात्मक तरकना भी इसी पर होता है भासा एवं संप्रेशन योगता का विकास भी इसी में होता है मुद्रा भार दूरी उचाई आदि को बच्चा समझने लगता है वैकलाती मूश शंक्रियात्मक अवस्था इसी के साथ ही आपकी चौथी अवस्था है आपचारिक संक्रियात्मक अवस्था या इसको अमूर्थ अवस्था भी कहते हैं मांसिक योगता का पूर्ण विकास हो जाता है। इस कीमा सबसे जरूर प्रशन पूचा जाता है। सरीर द्वारा की जाने वाली जो गतिविदिया होती है जो दिमाग से जुड़ी रहती हैं उसको ही इस कीमा कहा जाता है। ये रहे मातवपूर आपके जो सिधान्त चारो स्टेश से सम्मंदित बात किये अब जीन प्याजी जी की परिभासाओं के बारे में बात कर लेते हैं। जीन प्याजी जी की स्टेट्मेंट कथन परिभासाओं से भी प्रशन पूछे जा सकते हैं। जथा नन्हे बैग्यानिक हैं जो संसार के बारे में अपने सिधान्तों की रचना करते हैं। किसने कहा जीन प्याजी जीने कहा। ये रहे दोस्तों आई होप आप सभी लोग अच्छे तरीके समझ पाए होंगे। साथ ही साथ अपने टीटी फेमली को लाइक, सेर, सस्काइब अवश्यकर लें। क्योंकि ये टीचर्स फेमली सिधकों का परिवार है। आईए हम जीन प्याजी संबनेत महत्पूर्ण फेक्ट जान लिया। तो प्याजी जी के नुसार पहले ग्याननेंद्री उपचर्ण, जो पहला ग्याननेंद्री उपचर्ण होता है, सिस्वों का बेवार जो होता है, तो कर्मकत्ता के रूप में होता है। इसी के साथ ही आपका दूसरा प्रस्ण क्या पूंचा जा रहा है दूसरा प्रस्ण है जीन प्याजी जी का मुख रूप से किसके अध्यन के लिए जाना जाता है तो सभी लोग जानते जीन प्याजी जी का जो है संगनात्म विकास के द्धन के लिए जाना जाता है अंगला प्रशनाप लोगों के स्कीन पर है कि वह इस्तर जिसमें बच्चा किसी वस्त विवम घटना के बारे में तारकी कृप से सूचना सुरू कर देता है वह कौन सी अवस्था कहलाती है वह तरती अवस्था सास लेके गेरावस्था क्योंकि तारकी कुरूप से सोचना या प्रारंब सब दाता है तीक है तो वह तित्री अवस्था है लेकिन परिपक चौथी अवस्था में ही होता है तो मूद शंक्रियात्मा का वस्था या मूद क्रियात्मा का वस्था सास लेके गेर अवस्थक की अवस्थक की बात करेंगे जीन प्याजे जी के अंसार अधिगम के लिए क्या आवश्चक होता है तो जीन प्याजे जी के अंसार अधिगम के लिए जो आवश्यक होता है वह होता है विद्याजियों को द्वारा पर्यावर्ण की सक्री खोजबीन क्या होता है विद्याथियों को द्वारा परेवन की सक्री खोजबीन जो है जीन प्याजे जी में अधियम के लिए आवश्यक होता है इसी के साथ ही अंगला प्रशन है जीन प्याजे जी के अंसार नवीन जानकारी में संसोधन की प्रकिया को ही क्या कहा जाता है समावेशन कहा जाता है अंगला जो प्रशन दिया गया है कि जीन प्याजे जी किमसार संगनात्म बेकास के किस अवस्था में बालक वस्थ को पहचानने की कोसिस करता है तथा जैविक क्रियाओं को अपनाता है अब देखे बच्चा क्या कर रहा है वस्थ को पहचानने की कोसिस कर रहा है यानि प्रयास कर रहा है और जैविक क्रियाओं को भी अपना रहा है यह कहलाएगा संवेदी गामा कवस्था जन से लेके जो हमारी दो वस्था की अवस्था है वह कहलाती संवेदी गामा कवस्था सैसा अवस्था जीरो से लेके दो वस्थक की अवस्था अंगला जो प्रस्ण है कि जीन प्याजे जी ने किस अवस्था को खोज की अवस्था कहा है जीन प्याजे जी के कॉर्डिंग देखा जाए बच्चों का जो चिंतन है वैसकों के पेच्छा देखा जाए तो वह प्रकार में भिन होता है बजाए मात्रा के मात्रा में भिन नहीं होता लेकिन प्रकार में भिन होता है अंगला पियाजे जी के अंसार विकास को प्रभावित करने में किसकी भूमी का महत्पूर्ण होती है तो जीन पियाजे जी के अंसार विकास को प्रभावित करने में जो भूमी का महत्पूर्ण होती है वैकलाती बहुतिक बिस्व के साथ अन्भाव ठीक है अंगला प्रस्ण इसकिन पर आपके है कि जीन पियाजे जी के सिधान के अनुसार बेक्ति के संगनात्म विकास को क्या प्रभावित नहीं करता है पियाजे जी के अनुसार बेक्ति के संगनात्म विकास को जो है आपके समाजिक अनुभव जो है आपका प्रभावित नहीं करता है अंगला पसने अमूर्थ बैग्यानिक चिंतन के लिए छमता कभेकास की सवस्था की एक विसेश्था होती है तो अमूर्थ बैग्यानिक चिंतन की ये छमता कभेकास जी सवस्था के लिए विसेश्था कहलाती है वह हमारी चौती अवस्था कहलाती है क्योंकि अमूर्थ का सम किससे होता है और चारिक संक्रियात्मक अवस्था या क्रियात्मक अवस्था की बात करते हैं जीन प्याजे जी की चौथी वस्था गेरस लेके 15 तक की अवस्था की बात करते हैं इसी के साथ ही अंगला प्रिशने प्याजे जी की सिध्धान के अंसार बच्चा सेखता है तो अनकूलन की प्रकिया द्वारा जो है बच्चा सीखता है अंगला प्रिशने पियाजे जी के संगनात्म बिकास के सिद्धान के अंसार संवेदी क्रियात्मक अवस्था कौन सी कहलाती है चैसे संवेदी क्रियात्मक पूंचा जाए जिस संवेदी गामा का वस्था पूंचा जाए जम सले के दो वस्थक की अवस्था कहलाती है अंगला जो प्रस्ण है पियाजे जी के अंसार संगनात्मक बाल विकास की अवस्थाएं कितनी है पियाजे जी के अंसार संगनात्मक बाल अवस्था की चार अवस्था है पहली जम से लेके दो वस्तक अवस्ता समवेदी पेसी या गामा का वस्ता दो से लेके साथ वस्तक अवस्ता पूर शंक्रियात्म का वस्ता साथ से लेके गेरा वस्तक की जो अवस्ता कहलाती है वह है मूश शंक्रियात्म का वस्ता और गेरा से लेके पंदरा वस्तक अमूत य यह दोनों सनशनवादी हैं और इन दोनों सनशनवादी अधिगम को जो है सक्री बिन्योजन के अर्थ निर्माण की प्रकिया के रूप में देखते हैं। अंगला है जीन प्याजे जी के संगनात्म बिकास के चर्णों के अंसार इंद्री गामा के संवेदी प्रेड़ा का वस्था किसके साथ सम्मंदित है यह दोस्तों आपके अनुकरन इस्मति और मानसिक निरूपन के साथ सम्मंदित हो जाती है। अंगला जो प्रस्ण है प्याजे जी के संगनात्म बिकास के सिधान से नेताथ निकालते हुए ग्रेड 6-8 के सिच्छा को अपनी कच्छा में क्या करना चाहिए। जब आपकी निक्त होगी आपसे प्रस्ण पूँचा जाएगा कि प्याजे जी के संगनात्म बिकास के सिधान के एकॉर्डिंग जो है नेताथ निकालते हुए ग्रेड 6-8 के सिच्छा को अपनी कच्छा में क्या करना चाहिए तो ऐसी समस्षा है प्रस्तुत करने चाहिए जिसमें तरक आधारी समधान की और शक्ता होती है या बात करेंगे अंगले प्रस्त की किस अवस्ता में समाजिक खेल का विकास होता है तो जो मूर्ष शंक्रियात्म का वस्ता होती जीन प्याजे जी की तरती अवस्ता होती है सासले की गेरा वस्तक की अवस्ता इसमें जो ह अंगला जो प्रशन है कि फोन पर अपनी दादी से बात करते हुए समर्थ अचानक चिलाता है यानि एक बालक चिलाता है ओह उस खूबसूरत फूल को देखो जब उसकी दादी उसे फूल का वर्ण करने के लिए कहती है तो समर्थ कहता है वहां बाहर वही दादी आखिरकार ये निरास हो जाता है और फोन काट देता है ये किसका उधारन होगा इस प्रकार के एक प्रशन जूरूर पूछा जाएगा ये एगो एहम केंदरन या इगो सिंट्रिज्म का उधारन हो जाता है अंगला जो प्रशन दिया गया है कि पियाजे जी किंसार मौजूदा योजन अंगला जो प्रस्ण है कि जीन प्याजे जी ने संगनात्म बिकास के अपने सिधान को विक्सित करने के लिए आंकड़े एकत्र किये अपने बच्चे को देख कर अपने बच्चों को देख कर जो है जीन प्याजे जीने संगनात्म बिकास के अपने सिधान को विक्सित करने के प्रस्तूत संनच्छन के प्रत्य से तातपर प्रत्य से तातपर होता है कुछ भौतिक गुनधर्म वही रहते हैं चाहे बाहरी आकरतियां बदल जाएं अंगला जोपरसने जीन प्याजे जी के संगनात्म विकास के सिध्धान्द की पूर्शंक्रियात्म कवस्था का आयू शमू क्या कहलाता है तो पूर्शंक्रियात्म कवस्था का जो आयू शमू कहलाता हैं कई बार जिक्र कर चुके हैं दो से लेके साथ वस्था की अवस्था का कहलाता है प्री इस्टेज की बात करतेंगे नई सूचनाओं को पूरवर्ती बिद्मान मानसी सनचना बेवस्थित करना क्या कहलाता है तो कोई भी जब नई सूचना होती है उसमें पूरवर्ती यानि पहले से जो बिद्मान मानसी सनचना है उसको बेवस्थित करना है तो उसको ही आत्मसाथ करन तो अनकूलन को आपने समझ दिया कोई भी योजन, उसमें नई यानकारी जोड़ते हैं, तो अनकूलन कहलाता है, और नई सुछना में जो पहले से विद्मान, मांसी सनशना उसको ब्यवस्तित करते हैं, उसको आत्म साथकरन कहा जाता है, और अंगला जो है कि उत्तर-लवस्त का वस्था जो है उत्तर वाला वस्था होता है लेकिन अगर आपसंस पे अगर आप 6-12 दिया गया है ठीक है बांकी आपका 9-12 नहीं दिया गया तो फिर 6-12 वाले आपसंस को करना है अगर 9-12 दिया गया तो 9-12 वस्थ सही हो जाएगा यह रहे दोस्तो जीन प्याजी समंदित ह हमने टॉप 30 कोस्टन किया इसके पहले हम जीन प्याजी जी के महत्पुंजो संगनात्म विकास से पूरा निचोड़ बात किया आई होप इससे समंदित जिसने भी प्रश्ण पूछे जाएंगे अब आपसे A to Z बिलकुल पूरे प्रश्ण बनेंगे A to Z आपके बिलकुल सह की एंसर होंगे मैं आपके साथ जैस पासर मिलता हूं आपके अंगले सिधान तंगली क्लास अंगली वीडियो पर सभी मित्रों को जैह हिंद वंदे मात्रम धन्वाश अफिक